नमश्कार बच्चों आज हम पढ़ेंगे 36 कावे पार्ट 2 कावे पार्ट ये आपको पहले करा दिया गया है कावे पार्ट 2 पढ़ेंगे अपनी बुक्किया आपको निकालिए पेज नंबर प्रसंख्या 11 देखें ये तो ये हमारा जो पार्ट है तो उसी दाजी द्वारा र और उसी दाजी द्वारा जो रामचरित मानस के बाल कांड से लिया गया है अगर में रामद्वारा शिव धुनषभंग के बाद मुनि परुष राम को जब समाचार मिला तो वहां आते हैं तो इसमें की समय कावणणने सीटसंवर ने सीटसंवर में हो रहा है और तो जब राम ने ये कर दिया था काम और धनुष्ट टूट गया था इससे उसकी तेज गर्जना हुई कि उसको सुनकर मुनी परश्राम जी वहां पहुंच जाते हैं शिफ धनुष को खंडित देकर वे आपेसे बाहर हो जाते हैं और शिफ धनुष को खंडित याभी फूटा हुआ देकर आपेसे बाहर हो जाना मुहाब रहा है आपेसे बाहर हो जाते हैं यानि कुरोधित हो जाते हैं राम के विने और विश्वा मित्र के समझाने पर तथा र लेज औणिश राम लक्षमन और परश्राम arms के बीड़ों बास्थ हूँ उसको क्या प्रस्तूत्स किया गया है तु Muy The टोकेए क्रोद्ढ केड़्बर हितों का ऊतर लक्षमन्ट व्यांग वच्चन यहां भागत reno इन तज्णी बहुए 2 bit मे美味EC । तो वो व्यंग बच्छमा से उसका उत्तर देते हैं जिससे की क्या होता है जिससरे से आग में हम आगूती डालते है तो ज्वाला और ज्यादा जलती है उसी प्रसंग को और ज्यादा बढ़ रहा था ऐस प्रसंग की विशिष्टा है लक्षमन की बीर रस से पगिवेंगयोक्तिया और विंजना-षएलकी सरसेव्यक्ति यह पूरा प्रसंग दिया गया जो कहना चाहते हैं उस इस काव्यांश की विशेष्टा है देखिए प्रस संख्या थे 12 राम लक्ष्न पर श्राम संबाद तो जब अश्राम जी प्रोधित होकर पूछते हैмKY खीस ने भ रहया है तो राम बिने पूत्र क्या कहते हैं नाथ शम्भू के धनिश को तोड़नेवाला शम्भू के धनिश को तोड़नेवाला कहिन मतलग कहिए मुझसे आप उसे क्या अग्या देना चाहते हैं आप मुझसे कहिए सुन रिसाय बोले मुनी कोही सुन मतलब सुनकर रिसाय मतलब क्रोधित मुनी मतलब परश्राम जी कोही मतलब क्रोधित होकर ये सुनकर पहले से ही क्रोधित परुष्राम जी और क्रोधित होकर बोले सेवक जो सो करे सेपकाई क्यों क्रोधित हुए क्योंकि राम ने कहा था कि आपके सेवक नहीं तोड़ा होगा परुष्राम जी ने क्या कहा सेवक जो सो करे सेपकाई सेवक बो होता है जो सेवा के कारे करता है अरिकर्णी कर करई लराई लेकिन जिसने धनुष तोड़ा है उसने क्या किया है अरिकर्णी अरियारी शत्रुकर्णी मतलब कारे शत्रुता के कारे करके उसने तो मुझसे लड़ाई मोल लेनी है सुनो राम जी सिव्धन तोरा हे राम सुनो जिसने भी ये शिपजी का धनुष तोड़ा है सहस्वाहू समसो रुपु मोरा वो सहस्वाहू के समान मेरा रुपु यानी दुश्मन है सहस्वाहू के विशे में मैंने आपनों को इससे पहले वाली गलास में बताया था सहस वाहू एक राजा थे वो उनकी परश्राम जी से क्या दुश्मनी थी कि परश्राम जी के जो पिता थे उनका नाम था जमदगनी रिशी के पास एक गाय थी जिसका नाम था कामधेनू तो वो जैसे की नाम से ही पता चल रहा है वो हर काम को पूर्टता देने वाली गाय थी यानि उसके सामने जो भी आप अपनी इक्षा रखेंगे वो उसकी पूर्ती करने वाली थी तो उस गाय को देखकर एक वर क्या हुआ जंदनी जिशी राजा लोग पहले शिकार के लिए जाते थे तो वो शिकार के लिए बन में गाय होंगे रात होने के कारण वो पर शिकार के पहले क्या था राजा लोग को लगता थे कि उनकी राज में जितनी भी चीजह हैं उनपर सबसे पहला अधिकार को राजा का होता है तो उसको लगा कि अच्छी गाय है और वो मेरे पास नहीं है तो इन वो गलत है तो उन्होंने कहा जंदनी निशी से को आप ये गाय मुझे जब दग्नीmeter weather देग दिशी ने बना गार दिया और यहका प्रुब्धा को ले लिया था ऑर जब बल्पूरा गाहे को ले लिया तो पुट पे मतार पर लगा और परश्राम को यह पता चला तो वह जाकर उन्हों और उस जाय को ले आए थे तो किया रहा है कि जिस तरह से स्हासवाऊ के समान मेरा दुश्मन है जैसे मैं उसका अंद किया था उसी तरह इस दुष्मन का भी अंद करतूंगा इसने शिब्जी का रणुश तोड़ा है सो बिलगाओ बिहाई समाजा सो मतलब वो बिलगाओ मतलब अलग हो जाए बिहाई मतलब राजाओं के समाज से तो जिसने भी धनुष तोड़ा है वो इस राज समाज से अपने आपी अलग हो जाए ना ते मार जहिल सब राजा मैं लिए तो सारे राजाओं का मिबद कर दूगा सुन मुनी बचन लखन मुस्काने जब मुनी की ये बचन सुने के मैं सभी राजाओं का बद कर दूगा इस उनका लख्षक蹲 मजाएं मुस्काने लगे बोले परस सुधर अभुमाने अब मानना मतलब अवग्या करते हुए और वो परुष्णाम जी की अवग्या करते हुए बोले बहुत धन ही तोरी लरकाई कि हमने लरकाई में यानि बचपन में बहुत सी ऐसी चोटी-मोटी धमियां तोरी थी कभा उनास रिष्ण की निगुशाई तब तो आपने रिष्ण कभी आकर ऐसा रिष्ण यानि क्रोध नहीं किया एही धन पर ममता के ही हेतु एही मतलब इस धन मतलब धनुश ममता यानि प्रेम आपका इसी धनुश पर इतना प्रेम क्यों है सुन दिसाई के भगुपुल क्येतू और यह सुनकर धगुपुल के केतू के सरू धवौक इनके कुल का नाम था और केतू मतलब हता है भогजा है जाह या यानि यह किसी चीज़ का साइन तो अपने प्रोश्राम जी प्रोधित होकर बोलें रेनःफवालक काल वस, बॉलत न तोही समहार, धनुँही समत्रप्रारी, धनुबिजिद सकल संसार, क्या ब attract रप वालक काल, भस छेनःफ़ालक काल वस जननी राजकुमार. यह राजकुमार से तुमृकल के बस में है, नित्ज़िक आ गई है. इसलिए बोलत न तोहे संभाफ तू शमॉलकर नहीं बोल पा रहा है। क्या नहीं समय कर बोल रहा है? कि धनुआ परागि शंतबा धनुआ है, यह कोई छोटी पुटी धनुआ ही नहीं है? ये त्रिपुरारी धनु त्रिपुर के राजा तीनों लोकों के राजा अर्था शिप का धनुश है विदित सकल संसार ये पूरा संसार अच्छी तरह जानता है लेकिन तू इस बात को नहीं समझ पा रहा है अर्था तेरी ज़क्ति तेरे निकट आ गई है लखन कहा हसी हमरे जाना लक्ष्मन को और जादा मजाग सुजा और हसकर कहने लगे कि जहां तक मुझे पता है हमरे जाना यानि जहां तक मुझे पता है सुनो देव सब धनुष समाना है देव सुनो सभी धनुष जो होते हैं वो एक समान होते हैं का छती लाव जून धनु तोरे छती मतलब हानी लाव मतलब फायदा किसी भी छोटे से जून धनुतोरे, जून मतलब पुराने, एक पुराने धनुष को तोरने से क्या हानिय अलख हो सकता है देखा राम नयन्ड के भौरे, राम ने तो इसको नएके भ्रहम में देखा था भौरे यानि भ्रह्म में नए के भ्रह्म में देखा था चुवट टूट रगपतिना दोसु और मेरे भाई मेरे भ्राता राम का इसमें कोई दोश नहीं है क्योंकि यह उनके ठूटे ही तूट गया था मुनी बिनु काज करतकत रोसू हे मुनी आप दिना कारण के इतना रोस यानि एतना क्रोथ क्यों कर रहे आं बोले चिते परुश की औरा ये सुनका Πरुश राम जी अपने फरसे चिते मतला देखकर परस मतला प्रसा जो उनका आधियार था उसका नाम था फरसा अपने फरसे की तरफ देखकर बोले, रे सर सुनव सुभाव न मोरा, हे सठ, सठ यानि मूर्थ, हे मूर्थ, तुने मेरे सुभाव के बारे में अभी नहीं सुना है, बालक बोल बदू नहीं तो ही, अभी तक तो मैं क्यों चुप था, बालक बोल, बच्चा समझ करना, तुझ लिए, तू मुझे जड मतलब मात्र, ठांजारी मोणीब समझ, बाल ब्रह्मुचारी अतिकोही, मैं बाल ब्रह्मुचारी ह chlorine ह कि और व्स विस्विधित छत्रिय कुल प्रोही। पूरा संसार अच्छी तरह से जानता है कि मैं छत्रिय कुल का नाश करने वाला हूं। मैंने अपने भुजाओं के बल से कईबाल इस पुरी धर्ती को गूप के बिना भूप हैनि राजाओं के भीहिन कर दिया है। बफल भान मैं देवां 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 देवां